हाय फ्रेंड्स, मेरे यूट्यूब चैनल Gharelu nuskhe asardar upay में आपका एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है। आज मैं आपको चेहरे के दाग धब्बों को दूर करने का, साथ ही चेहरे को गोरा बनाने का एक आसान सा घरेलू उपाय बताने जा रही हूँ। इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपके चेहरे के दाग धब्बे पूरी तरह से दूर हो जाएँगे, चाहे वो किसी भी तरह के दाग धब्बे हो, एक्ने के हो, पिंपल्स के हो या किसी भी तरह के दाग धब्बे हो, ये उसे आसानी से दूर कर देगा। इसके अलावा इस नुस्खे के इस्तेमाल से आपकी त्वचा के रंग में भी बहुत ज्यादा निखार आएगा और आपकी त्वचा गोरी निखरी बेदाग हो जाएगी। लेकिन इससे पहले आपसे रिक्वेस्ट है, मेरे चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो जल्दी से सब्सक्राइब कर ले, बेल बटन को जरूर क्लिक कर लें नए वीडियोस का नोटिफिकेशन पाने के लिए। तो चलिए शुरू करते हैं। ऐसे बहुत सारे लोग हैं जिनके चेहरे पर बहुत दाग धब्बे होते हैं, पिंपल्स के, एक्ने के या किसी भी तरह के चोट के निशान। ये नुस्खा आपकी त्वचा को पूरी तरह से बेदाग कर देगा और गोरा कर देगा। इसके लिए सबसे पहले आपको लेना होगा पका हुआ पपीता। आपको पपाया पेस्ट लेना है। पके हुए पपीते को आप पीस करके उसका पेस्ट तैयार कर लें। पपीता हमारी त्वचा के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। पपीते के इस्तेमाल से हमारी त्वचा के दाग धब्बे दूर होते हैं, साथ ही यह हमारी त्वचा को गोरा बनाने में काफी मदद करता है। इसके अलावा पपीते के इस्तेमाल से आपकी त्वचा सॉफ्ट और स्मूथ होती है और ग्लोइंग भी होती है। अब आपको इसमें मिक्स कर लेना है आधा चम्मच मुल्तानी मिट्टी। मुल्तानी मिट्टी भी हमारी त्वचा के लिए बहुत ही ज्यादा फायदेमंद होता है। यह हमारे त्वचा को अच्छे से क्लीन करता है, साथ ही हमारी त्वचा को टाइट बनाता है, जिससे त्वचा के झुर्रियां दूर होते हैं और त्वचा में बहुत ज्यादा खूबसूरती आती है। इसके बाद आपको इसमें मिक्स कर लेना है शहद। शहद हमारी त्वचा में नमी बनाए रहता है, साथ ही हमारी त्वचा के दाग धब्बों को भी मिटाने में काफी मदद करता है। एक चम्मच आपको इसमें शहद मिक्स कर लेना है। अब इन सारी चीजों को आप अच्छे से मिक्स कर लें। इस तरह से आपको एक पेस्ट तैयार कर लेना है। अब इस पेस्ट को आप अपनी त्वचा पर लगाएँ, इसे अपने चेहरे पर, साथ ही इसे अपने गर्दन पर भी जरूर लगाएँ और आप इसे ड्राई होने के लिए छोड़ दें। जब ये सूख जाए आप नॉर्मल पानी से इसे धो लें। इसे हफ्ते में तीन बार जरूर इस्तेमाल करें। आप चाहें तो इसे रोजाना इस्तेमाल कर सकते हैं। इसके इस्तेमाल से आपकी त्वचा टाइट होगी, साथ ही त्वचा के दाग धब्बे दूर होंगे, त्वचा का ग्लो बढ़ेगा, साथ ही त्वचा का रंग भी गोरा होगा। अगर मेरी ये वीडियो आपको अच्छी लगी तो प्लीज इसे लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही मेरे इस चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। मिलते हैं अगली वीडियो में।